नमस्कार, आप देख रहे हैं Jkupdate और मैं हूं अमर चौहान। आज जिस पर्सनालिटी से हम आपको मिलवाने वाले हैं वो जम्मू की बेटी हैं और जब भी जम्मू की बेटियों की बात आती है बड़ा ही गर्व, बड़ा ही प्राउड फील होता है, क्योंकि आज की डेट में फीमेल्स जो हैं हर जगह छाई हुई हैं, बहुत अच्छा काम कर रही हैं और ख़ास तौर पे बेटी जब जम्मू की हो फिर तो क्या ही बात है। ते जी आओ तुसें मिलाने आं Sunaina Sambyal, जेह्ड़ी कि principal ने KLM international boarding school। मैं डोगरी च गल्ल करा दी आं की जे साढ़े जम्मू दी धी न। Welcome to JK update.
Thank you very much ma'am, तुसें बोलियै मेरा दिन बनाई दित्ता अज्ज।
<laughs> जी
अपनी मां बोली, अपनी जम्मू बोली, इसी बोलने लेई अस बहुत ज़्यादा तरसने आं, क्योंकि कुतै ना कुतै अजकल दे लोक ना लुप्त होई जा दे न, because they are thinking that speaking English is everything.
जी ji
And I believe that English although is a universal language, we have to speak, but कुतै ना कुतै अपनी मां बोली दी नहीं भुल्लना चाहिदा, जड़ें दी कदें नहीं भुल्लना चाहिदा।
that's true. जड़ें गी नहीं भुल्लना चाहिदा। That's great. ते सब तो पैह्ले ते तुसेंगी अस एह् पुच्छना चाह्न्ने आं, तुस पठानकोट तों अज्ज जम्मू तुं'दा कि'यां आना होया?
जम्मू आन दा इक बड़ा ही खास मकसद है। Pathankot KLM international boarding school, already Jammu से काफ़ी बच्चे हमारे स्कूल में हैं, लेकिन एक उन पेरेंट्स के कहने पे ही कि मैम एक बार आप आइए, एक बार जम्मू के लोगों को थोड़ा सा और बताइए कि क्यों KLM international boarding school एक अलग तरीके का स्कूल है। सो, मेरा आज यहाँ आने की मुहिम ये है कि बताया जा सके कि क्यों आजकल बच्चों को एक अच्छे और बेहतर बोर्डिंग स्कूल में भेजना इम्पॉर्टेंट है।
हम्म हम्म
आप जैसे कि मैम जानते हैं, घर पे रह के आजकल free fires, phone, no discipline, late early get up.
that's true.
So boarding school में भेजने का मतलब ये होता है कि जहाँ पे एक माँ जैसी principal है, we have NCC, we have morning routines, we have different schedules, तो बच्चा वहाँ एक गुरुकुल प्रथा सीखे, राइट?
Hmm hmm hmm
गुरुकुल प्रथा में क्या होता था, सुबह हवन होना, सुबह सब कुछ होना, अजान होनी और एक सेंसिबिलिटी आनी, एक Routine बननी।
hmm hmm that's true. Hmm
सो रूटीन बनाने के लिए प्लीज़ मेरी आप सबसे गुजारिश है कि एक बार पठानकोट आइए, KLM international boarding school में आइए और देखिए कि हम किस तरह की पेडागॉगी फॉलो कर रहे हैं और किस तरीके का सिस्टम KLM follow कर रहा है।
hmm वंडरफुल, बहुत अच्छी बात इन्होंने कही और कहीं ना कहीं आप जो लोग देख रहे हैं मेरी बात से ज़रूर एग्री करेंगे कि पेरेंट्स आज के डेट में बहुत वरिड है बच्चों को लेकर। अ, अक्सर पेरेंट्स जो हैं वो वर्किंग होते हैं, बच्चे ट्यूशन then उनको पढ़ाना, टाइम नहीं मिल पाता है, फिर मेड रखी जाती है। सो मुझे लगता है कि KLM एक बहुत अच्छा ऑप्शन है। सो मैं आपसे ये जानना चाहती थी कि why boarding?
Ma'am, why not boarding?
Hmm
आजकल आप लाइफस्टाइल देखिए, मॉम डैड मतलब grandparents, they are not able to taking care of the kids.
that's true.
अब मॉम भी जॉब पे जा रही है, फादर भी जॉब पे जा रहे हैं।
Hmm
ईजी वे क्या है, बेटा ये फ़ोन लीजिए और जब तक मैं नहीं आऊँगी यूज़ कीजिए।
hmm हाँ, यस।
अब आजकल प्रॉब्लम क्या हो गई सारी की सारी मोबाइल्स की। बच्चे को तो आपने मोबाइल दिया गेम्स खेलने के लिए, लेकिन ये क्रोम या आगे whatever which I don't want to name it, बच्चा अनवांटेड वे में आपके पीछे से किस तरीके से गलत रास्ते पे जाके किस तरीके की एक नेगेटिव एजुकेशन ले रहा है, उसे अवॉइड करने के लिए why not boarding.
हम्म जी।
और खासकर बोर्डिंग में जब मेरे जैसी principal हो, लाइक अ मदर, then तो सिंपल क्वेश्चन है, why not boarding.
हम्म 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 वंडरफुल। सो मुझे लगता है बहुत ही अच्छा आंसर आपने दिया। अब हम आपसे जानना चाहते हैं KLM में ऐसी कौन सी खास फैसिलिटीज़ आप प्रोवाइड कर रहे हैं जो कि बच्चे या पेरेंट्स आपको अप्रोच करें?
ये आपने बहुत प्यारा क्वेश्चन किया है जो मैं तहे दिल से चाहती थी कि कोई तो पूछे। फैसिलिटीज़ क्या होती हैं? फैसिलिटीज़ मैं कोई होटल नहीं रन कर रही हूँ, मैं एक आपके बच्चे को मंजा हुआ खिलाड़ी बनाऊंगी।
हम्म।
मैं एक आपके बच्चे को वो वाला शेर बनाऊंगी जो सर्कस का ना हो, जो जंगल का हो।
वाह। हम्म।
सर्कस के शेर में ये फ़र्क है कि वो वेट करेगा, दरवाज़ा खुलेगा, नॉनवेज आएगा तो मैं खाऊंगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
और जंगल के शेर में ये फ़र्क है, उसे पता है कि मुझे उठना है, मुझे हार्डवर्क करना है, मुझे स्ट्रगल करना है और शिकार करके अपना खाना खुद लेना है।
हम्म। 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 खुद खाना है ji.
You know, I was twelve years when I lost my mom and dad.
Hmm.
So being as a daughter, जो ये स्ट्रगल है, ये मुहिम आपके अंदर एक ब्लड में पैशन होना चाहिए, चाहे वो बोर्डिंग का फर्स्ट का बच्चा है, चाहे प्लस टू का बच्चा है।
हम्म। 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 हम्म।
मेरे बोर्डिंग के बच्चे को ये पता है कि यहाँ पे फैसिलिटीज़ नहीं है, यहाँ पे हार्डवर्क करके एक अपनी आने वाली लाइफ को किस तरह से आपने उम्दा बनाना है, बेहतर बनाना है, ये सारी चीज़ां जानन ਲਈ तुसें दी हॉस्टल आना ही पौना है।
हम्म।
That's it.
वंडरफुल। अच्छा मैम, हम बात करते हैं स्लो लर्नर्स की, बिकॉज़ आज की डेट में बच्चे कहीं ना कहीं एक तो ऑनलाइन क्लासेस की वजह से भी इफ़ेक्ट हुए हैं, कोविड ने बहुत किया, बच्चे काफ़ी टाइम से स्कूल नहीं जा रहे हैं। सपोज़ आपके पास कुछ ऐसे स्टूडेंट्स या पेरेंट्स आते हैं जो बताते हैं कि हमारे बच्चे सो स्लो लर्नर्स हैं, तो उनके लिए क्या कुछ खास आपके पास है?
Ma'am, I think हर स्कूल में ऐसे बच्चों के लिए स्पेशली खास होना चाहिए।
हम्म।
जैसे हमारे हाथ की पांच उंगलियां बराबर नहीं होती, ऐसे माँ बाप के भी हर बच्चा आप ये नहीं कह सकते कि 90 आउट ऑफ 90, 100 आउट ऑफ 100 होना चाहिए।
जी। बिल्कुल, बिल्कुल।
सो स्लो लर्नर क्या है उसको जानने के लिए जब मैंने मूवी देखी तारे ज़मीं पे, उसके बाद मुझे लगा कि आपको उनकी आइडियोलॉजी स्ट्रक करनी चाहिए।
हम्म।
अगर आप एक नाउन बोरिंग लैंग्वेज में बच्चे को समझा रहे हैं, उसको नहीं इंटरेस्ट है आपकी कॉपिश लैंग्वेज में, तो किस तरह से करवाएंगे?
हम्म।
वहाँ आपको एक अपनी थीम, अपनी आइडियोलॉजी, अपनी पेडागॉगी आपको चेंज करनी पड़ेगी।
हम्म।
सो कैसे करेंगे?
हम्म।
जैसे इस चीज़ को ऐसे गा लेंगे, A word used in place of a noun is called pronoun, is called pronoun. Personal, possessive, demonstrative, interrogative, types of pronoun. और अननोइंगली क्या हो जाता है कि बच्चे ये नाउन की डेफिनेशन गा रहे हैं, और जब चैप्टर शुरू होता है प्रोनाउंस का तो बच्चा रेज हैंड करता है, ma'am I am already aware of what is pronoun.
गा रहे हैं। हम्म। I yes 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 wonderful.
So time has come कि slow learners is not a term in KLM International Boarding School.
Hmm hmm.
Send your child and then you can see the further pedagogy which as a principal and as a teachers, my staff and I am following.
Great. ते हून इक पर्सनल क्वेश्चन मैम कोलू जानने आं। मैम ने काफ़ी सारी चीज़ां साढ़े कन्नै सांझियां कीतियां, जि'यां स्लो लर्नर्स आस्तै ऐ, why day boarding school, right? ते में तुसेंगी पुच्छना चाह्न्नी आं कि एज अ principal कि'यै जे ओ, स्ट्रिक्ट हो बड़े ज़्यादा, मतलब मदरली टच ऐ जां कि'यै जेहा तुं'दा नेचर कि'यै जेहा एज अ principal?
देखो, फ्रैंकली स्पीकिंग ये बड़ा गहरा मुद्दा है कि एज ए principal देखो boarding school च जिन्ने बच्चे आंदे ना उंदा माइंडसैट इक जिक्का नहीं होंदा, ठीक है।
जी बिल्कुल।
मां प्यो चांह्दे न डिसिप्लिन, बच्चे चांह्दे न आज़ादी।
हम्म। जी।
ये एक वक्त दी डिमांड चला दी है, राइट? जहां माँ बाप चाहेंगे कि मेरा बेटा सुबह छः बजे उठे, बच्चा चाहता है दस बजे उठे।
हम्म।
अब अगर ये उम्मीद लेके हॉस्टल में भेजा जाए कि एक सड़ा हुआ सा principal होगा with a very shrewd face, डंडा हाथ में होगा, वो टाइम गया, ठीक है।
हम्म। गया। ओके।
आजकल आपको एक स्कूल चलाने के लिए एक बैलेंस मदर बनना पड़ेगा सबसे पहले।
हम्म हम्म।
जिस तरह से माँ एक कान पकड़ के लगा भी देती है और बाद में एक हगी भी कर लेती है, ठीक है।
जी जी।
और मेरा भी वही हिसाब है, मेरे पास एक काउंसलिंग है, लगा भी दी और शाम को जाके साथ में मेरा बोर्डिंग सेशन बहुत अच्छा होता है।
हम्म।
कभी आप आएंगे, हम लोग शाम को डांस कर रहे होते हैं, हम लोग शाम को क्रिकेट खेल रहे होते हैं, सो principal उनके साथ योगा कर रही होती है।
ओके। वंडरफुल। हम्म।
और I think इस वजह से मेरी भी एज थोड़ा बुढ़ापा लेट आएगा।
<laughs> क्या बात है जी।
जब हम खुश रहेंगे बच्चों के साथ तो अपना बचपन भी हमेशा जवान रहेगा।
जी, बहुत अच्छी बात कही। अब आपसे जानते हैं, काफ़ी चीज़ें आपसे पूछी, फीस स्ट्रक्चर के बारे में मुझे लगता है पेरेंट्स ज़रूर जानना चाहेंगे। So what is the fee?
Ma'am, fees structure, जैसे कि मैं खुद जम्मू से हूँ तो मेरी स्पेशल रिक्वेस्ट पे and chairman of the school Shri Surendra Mahajan and the director of the school Mrs Sukhmani Kaur Grewal and the MD of the school Mr Sahil Mahajan, we have such a vibrant team.
Hmm hmm okay.
So specially request की गई है, बैठे गए हैं और jammu kashmir के बच्चों के लिए स्पेशल पैकेज है। और जो सबसे एक इंटरेस्टिंग बात मैं आपसे बताना चाहूँगी,
Hmm
KLM International School is actually an educational system. इसे बिजनेस अभी तक नहीं बनाया गया है।
hmm
इस चीज़ को जानने के लिए जब आप आएंगे, जब आप बाकी जगह सर्वे करने के बाद मेरे पास आके बैठेंगे और फीस स्ट्रक्चर और हमारी पेडागॉगी फॉलो करेंगे, automatically you will come to know that we are really different.
hmm
Anyone can afford boarding of KLM.
Okay. So subjects की अगर बात करें तो नॉर्मल सब्जेक्ट्स तो है ही है इंपॉर्टेंट और वो कंपलसरी सब्जेक्ट्स होते हैं like English, maths, Hindi, right? आजकल पेरेंट्स बहुत ज़्यादा फोकस दे रहे हैं एक्स्ट्रा लैंग्वेजेस पे, जो कहते हैं कि इंपॉर्टेंट भी होती है। सो, क्या आपके यहाँ पर कोई ऐसी एक्स्ट्रा लैंग्वेजेस आपने इंक्लूड की हैं?
बिल्कुल है मैम, संस्कृत का कोई श्लोक नहीं बच्चे को आता, कबीर के दोहे भूल चुके हैं, है ना।
वाह। हम्म हम्म
आजकल बच्चों का एक बहुत माइंड सेट है that foreign countries, foreign countries. So we are giving the extra subject as a French language.
Hmm
So we have all the facilities of IELTS. I myself have cleared the IELTS. So SAT facilities we are giving.
hmm hmm hmm
It's up to the kids, like how forward they are coming forward, how keen they are to learn all these subjects.
hmm
And I think learning some extra language kind French is a very good, you know, asset for them.
hmm hmm Wonderful. So ma'am, जैसे आपने बताया कि एक्स्ट्रा आपके पास सब्जेक्ट्स हैं, कुछ एक्स्ट्रा एस सॉरी सो कुछ ऐसा एक्स्ट्रा सब्जेक्ट्स के अलावा कोर्सेज भी हैं, जैसे आजकल पेरेंट्स ज़्यादातर नीट, जेई इसकी तरफ ज़्यादा बच्चे भागते हैं, पेरेंट्स उनको I think force भी करते हैं कि आप ये चीज़ करें, तो इस पर क्या कहना चाहेंगे आप?
Ma'am, these are actually courses.
Hmm.
हर माँ बाप क्या करता है, नाइन्थ से ही आके समझ लेता है कि एकेडमी भेजना है, so and so and so called institutes, और वहाँ दो ढाई लाख रुपए दे के ट्रेनिंग देनी है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
बट एक्चुअली इस केस में माँ बाप को ज़्यादा अवेयर होना चाहिए कि क्या पढ़ाते हैं वो।
हम्म हम्म।
Syllabus all come from NCERT, syllabus all come of plus one plus two.
जी। हम्म।
तो जब बोर्डिंग में एक बच्चा चार घंटे पढ़ रहा है और अगर शाम को उन्हीं टीचर से दो घंटा एक्स्ट्रा पढ़ रहा है और प्लस वन प्लस टू की बुक्स को मगअप करके माइंड में रख रहा है, तो इंस्टीट्यूट वाले ऐसा एक्स्ट्रा क्या पढ़ाते हैं दो लाख रुपया देके, वो मुझे आज तक समझ नहीं आया है।
हम्म। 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 हम्म।
अब के एल एम में इवनिंग की रूटीन क्या रहती है, प्लस वन प्लस टू के बच्चों को extra courses like they are interested, we have NDA, we have NEET, we have JEE, we have all kind of extra courses.
हम्म। हम्म। Okay.
Now we are providing them books, books definitely they need to follow, but teachers वही रहते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब बायो का बच्चा है तो बायो बैठ के पढ़े ना, पढ़ना तो बच्चे नहीं है।
हम्म। बिल्कुल।
अब दो लाख दे के भी वहाँ बच्चे नहीं पढ़ना है। सो लाइक यहाँ पे एक एक्स्ट्रा टाइमिंग है कि we never prefer any extra kind of coaching centres.
को ओके।
यहाँ पे रहो, पढ़ो, डिसिप्लिन में रहो and learn the things.
Okay. So जैसे अभी अ, इसके बारे में मुझे लगता है पेरेंट्स को एक अ, मैं जानना चाहूँगी कि को-एड है या गर्ल्स है, बॉयज़ है, वो थोड़ा सा।
No, no, it is a co-ed, properly, purely co-ed school.
हम्म।
Girls are also welcome in boarding school, although we have number of students from Jammu also itself.
हम्म। हम्म। हम्म।
बहुत बच्चे ऑलरेडी हैं Jammu, Kashmir, Bhaderwah, Doda, I think number of places, Ladakh, Kargil, which I am maybe forgetting few names of the places.
हम्म। हम्म।
आपके जम्मू से Araspura, Nanak Nagar, we have covered number of places.
हम्म। हम्म।
So co-ed है, girls as well as the boys.
Okay. So coed है तो ज़ाहिर है पेरेंट्स के माइंड में थॉट आएगा बच्चियों को खास तौर पे लेकर, तो उनकी सेफ्टी के लिए क्या कुछ आपने कुछ खास रखा है?
Uh, उनकी सेफ्टी के लिए Sunaina Sambyal है, क्योंकि Sunaina Sambyal की खुद की एक बेटी है।
जी।
सो, बेटियों को किस तरीके से रखा जाना चाहिए, उनको चांद बनना चाहिए या उनको सूरज बनना चाहिए, ये एक माँ होने के नाते मैं जानती हूँ कि बेटियों का सूरज बनना बहुत इंपॉर्टेंट है।
हम्म। हम्म। हम्म।
सो सिक्योरिटी एक गार्ड रख देने से नहीं बनती है, जब तक principal उन बच्चियों के साथ रूबरू ना रहे, शाम को उन बच्चियों की एक एक बात ना सुने, बच्चियों के दिल में क्या चल रहा है वो ना जाने, तब तक आप दस गार्ड भी रख दीजिए, तब तक कोई सिक्योरिटी नहीं है।
बिल्कुल। हम्म। हम्म। हम्म।
सो सिक्योरिटी के लिए मैं हूँ अपनी बच्चियों के लिए वहाँ पे।
Well said ma'am. So इसकी एडमिशन कब से स्टार्ट हो रही है?
Already started, ma'am. That is the procedure, the way basic uh, reason why I have come to Jammu.
हम्म।
Admissions are already open, special package for the army people, and of course I have announced special package for the Jammu people also.
okay. ओह ग्रेट। ते जम्मू आह्ले आस्तै मिगी लगदा ऐ बड़ी शैल इक तुं'दे तुं'दे आस्तै इक बड़ा शैल मौका ऐ। ते जंदे जंदे हून डोगरी च कुछ तुस साढ़े पेरेंट्स गी आखना चांह्दे हो? एनी मैसेज?
बस थुआड़ी अपनी बेटी है जी उत्थे, ठीक है, एक अपनेपन दा एक एहसास है उत्थे, ठीक है, एक वाइब्रेशन है उत्थे, राइट।
हम्म। हम्म।
जे एक लेडी होइए, एक कुड़ी होइए, मैं इस उम्र च एज अ principal बनी सकनी आं, ते यकीन रक्खियै अपने बच्चे भेजो कि कुदै ना कुदै ते बच्चे मैं पुजाइयै उस तो बाद ही साह लैं।
टू बी वेरी ऑनेस्ट, मैं जिल्लै सुनेआ हा कि हाँ जी इक principal दा इंटरव्यू लैना, मेरे बी जहन च यही आया है, मैं क्या थोड़े स्ट्रिक्ट साड़ी पाई दी होनी, चश्मा पाए दा होना, बड़े strict you know with grey hair, पर तुसें दिक्खियै मैं एकदम शॉक होई कि वाओ, इन्नी ब्यूटीफुल principal, इन्नी मतलब motherly touch, so it's it's really good.
नहीं, Boarding principal को कभी भी बूढ़ा नहीं होना चाहिए।
<laughs>
Please, boarding principal has to be vibrant, उसको भाग दौड़ के ही काम करना आना चाहिए और हमारी सेहत भी अच्छी रहेगी कि थर्टी नाइन की एज में एटलीस्ट ट्वेंटी नाइन दिखना चाहिए।
हम्म जी, वंडरफुल, वेल सेड। तो मुझे लगता है कि ये बहुत अच्छे सवालों के जवाब आप तक पहुंच गए हैं और मैम ने भी जैसे कि कहा कि बच्चियों के लिए भी खास तौर पे पूरी पूरी तरह से मैम खुद खड़ी हैं। और इनकी एक चीज़ मुझे बहुत अच्छी लगी कि सिर्फ गाइड गार्ड्स रखने से बच्चों की सेफ्टी नहीं होती है, वहाँ पर उनके साथ बहुत ज़्यादा घुलना मिलना पड़ता है। So thank you so much ma'am, आप आए और इतनी अच्छी चीज़ें आपने बोली।
All pleasure mine, all pleasure mine. Thank you very much. The interview was excellent conducted by you, and thanks to all my Jammu people. And I hope to see you all soon. Whenever you have decided to just put your child in the boarding school, do visit KLM International Boarding School, Pathankot, Defence Road, Mamun.
hmm. Thank you so much. तो ये थे हमारे साथ Sunaina Sambyal, principal international day boarding school KLM, और जिनके साथ हमने अलग अलग मुद्दों पर बातचीत की। मुझे लगता है पेरेंट्स के जितने डाउट थे एडमिशन को लेकर, कोएड है, क्या है, कैसे रहेगा, तो ये सारे सवालों के जवाब इन्होंने बहुत अच्छे से दिए। और हम तो इनके साथ डोगरी में भी बात कर रहे थे, डोगरी भी बड़ी शैल बोल दी हैं। तो जितनी भी डिटेल्स हैं हमने वीडियो के कैप्शन में डाली हैं, आप इन्हें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं और अपने बच्चों के सेफ फ्यूचर के लिए इन्हें ज़रूर कॉन्टैक्ट करें। देखते रहें Jkupdate.
Jkupdate, update रहें हमारे साथ। अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो हमारा Facebook पेज लाइक जरूर करें। For advertisement please contact seven zero five one zero nine one eight one one.